नमस्कार दोस्तों, मैं कर्नल अजय, CEO Ajay Astro Money Group, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 16 नवंबर सन 2021 share bazaar, commodity bazaar एवं कृषि बाजार का आज का भविष्य। इससे पहले हम आगे चलें, हम हमारे पिछले एपिसोड के अंदर क्या हुआ था उससे चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों, आपको याद होगा हमने पिछले एपिसोड में बुलियन के ऊपर मंदी की बात की थी, जो कि ऊपरी स्तरों से बुलियन यानी सोने चांदी के अंदर कल गिरावट दर्ज हुई, जिसका पूर्व और अग्रिम आकलन एवं अनुमान हमने आपको दिया था। इसके अतिरिक्त जीरा, सोयाबीन के अंदर तेजी दर्ज हुई। सोयाबीन में तो कल 4% का ऊपरी सर्किट, अपर सर्किट देखा गया और सोया तेल में भी तेजी दर्ज हुई। इसके अतिरिक्त oil सीड्स के अंदर, sarson के अंदर भी तेजी दर्ज हुई। चना भी स्पॉट मार्केट के अंदर तेजी पर बंद हुआ। इसके अतिरिक्त share bazaar के अंदर हमने जो आपको आकलन दिया था वो भी सत्य साबित हुआ और निफ्टी ऊपरी स्तरों से फिसल गई और share bazaar के अंदर ऊपरी स्तर पर मुनाफा वसूली देखी गई, जिसका अग्रिम अनुमान विश्लेषण हमने दिया था। आज क्या संभावना बनेगी share bazaar में, एग्रोजीन्स में और कमोडिटीज में, इसकी हम विशेष चर्चा इस शो में करेंगे। इससे पहले हम आगे चलें, आज की प्लेनेटिकल कंडीशन। आज चंद्रमा मीन राशि में है और ये मेष राशि के अंदर भी परिवर्तन कर सकता है। गुरु एवं शनि मकर राशि में होंगे। सूर्य, बुध एवं मंगल तुला राशि में होंगे। आज सूर्य अपनी राशि परिवर्तन कर तुला राशि से वृश्चिक राशि के अंदर भी प्रवेश करेंगे। गौरतलब है कि सूर्य ग्रहों का राजा माना जाता है और अभी ये अपनी नीच राशि यानी तुला राशि में था, जो अब बदलकर अपने मित्र राशि यानी मंगल की राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। स्टॉक वॉच, यह सब ग्रह सहयोग बाजारों में कमजोरी की रचना कर सकते हैं। बाजारों में आज निफ्टी गिरावट की ओर अग्रसर हो सकती है। गौरतलब है कि हमारे इसी चैनल पर हमने आपको जब निफ्टी तेजी दिखा रही थी उस वक्त अग्रिम अनुमान एवं विश्लेषण दिया था कि अब बाजारों के अंदर कुछ पॉज या कमजोरी की संभावना बन सकती है और अक्षरत ऐसा ही होता नजर आ रहा है। दोस्तों, आज निफ्टी में कमजोरी के संकेत हैं। समय पे मुनाफा वसूली कर लेना बहुत उचित रहता है, क्योंकि याद रखिएगा share bazaar हो या फिर कमोडिटी बाजार, करेंसी बाजार, इन सभी पर समय पे मुनाफा वसूल करना अल्प अवधि यानी इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए निहायत ही जरूरी होता है। एक और महत्वपूर्ण बात, बैंक निफ्टी के ऊपर भी आप नजर रख सकते हैं। Agro watch, दोस्तों, कपास यानी कॉटन के अंदर पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन के अंदर बड़ी गिरावट दर्ज हो रही है। याद रखिएगा, हमारे चैनल ही ने आपको सबसे पहले कपास में बड़ी तेजी की अग्रिम विश्लेषण एवं सूचना दी थी और उसके बाद एक बड़ी तेजी के बाद लगभग 20 से 25 ट्रेडिंग सेशन के अंदर कपास के अंदर लगभग 35 से 40% तक तेजी देखी गई और उसके बाद मुनाफा वसूली का अग्रिम विश्लेषण अनुमान हमने आपको अपने चैनल पे दिया, तो जो कि सत्य साबित हुआ। आज कॉटन के अंदर यानी कपास के अंदर तेजी के संकेत मिल रहे हैं। निचले स्तरों पर आज संभवतः कॉटन के अंदर तेजी बन सकती है। नरमा आज तेजी दिखा सकता है। चना दाल भी सुधार की ओर अग्रसर हो सकती है। सोयाबीन में भी मजबूती के संकेत हैं। गौरतलब है, कल सोयाबीन ने जबरदस्त तेजी दिखाई और वो ऊपरी सर्किट का भी देखा गया। सोयाबीन और सोया तेल दोनों ही तेजी पे दर्ज हुए और स्पॉट मार्केट के अंदर sarson के अंदर भी मजबूती देखी गई। दोस्तों, याद रखिएगा, फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी संभवतः विश्व में एकमात्र तरीका, साधन या टूल है जो आपको अग्रिम संकेत देता है, अग्रिम विश्लेषण देता है। और ये पद्धति भारत की सदियों पुरानी पद्धति है और भारत विश्वगुरु के रूप में जाना जाता था और सोने की चिड़िया के रूप में पूरे विश्व में प्रसिद्ध था। उसमें फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी का अहम योगदान था, क्योंकि अग्रिम अनुमान लगाना, फसलों के उत्पादन का, मानसून का और तेजी मंदी का सटीक जानकारी फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से हुआ करती थी। लेकिन विदेशी आक्रमणकारियों के लगातार हमले और हमारी सभ्यता, संस्कृति और ज्ञान विज्ञान को संपूर्ण नष्ट करने की जो कवायद पिछले कुछ सदियों से चली, इससे भारतीय संस्कृति एवं ज्ञान विज्ञान को बहुत धक्का लगा। लेकिन कहा जाता है कि किसी भी ज्ञान विज्ञान, संस्कृति, जाति, धर्म, समाज को आप पूर्ण नष्ट नहीं कर सकते, कहीं ना कहीं अवशेष बसते हैं और उन अवशेषों को ही सहेजने का काम, इकट्ठा करने का काम, अनुसंधान और रिसर्च करने का काम हम लगभग पिछले 22 से 25 वर्षों से कर रहे हैं। और ये तमाम कोशिशें फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी एवं भारतीय संस्कृति एवं ज्ञान विज्ञान का परचम पुनः पूरे विश्व में फैलाए और लोग इसके ऊपर अधिक विश्वास और इस पर अनुसंधान में लगे, ऐसा हमारा अथक प्रयास है। और इसी कड़ी के लिए हम आप तक अपनी बात इन शो के जरिए पहुंचाते हैं। दोस्तों, यदि आपको पसंद आए तो इस शो को बिल्कुल लाइक करना ना भूलें, अपने कमेंट्स अवश्य दें, अपने इष्ट मित्रों को भी इसको फॉरवर्ड करें। गवार सीड, sarson, कपास पर आप विशेष रिपोर्ट हमसे भुगतान करने पर प्राप्त कर सकते हैं, आप संपर्क कर सकते हैं। Commodity watch.
आज सोने एवं चांदी पर ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली की संभावनाएं बन सकती हैं, विशेष ख्याल रखें। गौरतलब है कि हमारे पिछले एपिसोड्स के अंदर हमने कच्चे तेल के अंदर और नेचुरल गैस के ऊपर हमने जो चर्चा की थी, जो अक्षर सत्य साबित हुई। अब बुलियन के अंदर आपको अतिरिक्त सावधानी रखनी चाहिए। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण बात, ये सभी जानकारियां फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी और फंडामेंटल एनालिसिस के संयुक्त प्रयासों से आप तक प्रस्तुत की जा रही हैं। कोई भी व्यापारिक निर्णय लेने से पहले, ट्रेडिंग डिसीजन लेने से पहले आप अपना स्वयं का विवेक अध्ययन और अपने सलाहकार से भी राय कर सकते हैं। आप हमारा डिस्क्लेमर भी बहुत ध्यान से पढ़ें। किसी भी प्रकार का लाभ या हानि की जिम्मेदारी ना चैनल की ना विशेषज्ञ की होगी, इसका विशेष ख्याल रखें। All the very best, good luck, happy trading.